हर्याणा के ताकतवर कुनवे की पिछले एपिसोड में हमने बाते की थी। चौधरी देविलाल और उनकी चार पीडियों के कुनवे में आने का हमने जिक्र किया था। तो आज बात करेंगे हर्याणा के एक और लाल, भजन लाल की सियासत और राजनेतिक विरासर की। तो आज हम आपको बताएंगे कि कैसे भजनलाल, बंसीलाल और देविलाल के बीच खीची थी तलवारे, क्यूं वो बंदूक लेकर अपने विधायकों की निगरानी किया करते थे। साथ ही आपको बताएंगे कि कैसे एक नहीं बलकि दो बार भुपेंदर सिंग हुड़ा ने भजनलाल के साथ किया था विश्वास घात। सफर की शुरुवात हुई थे। उनीसो सरसक में कॉंग्रिस के अध्यक्ष रहे सिद्वनहली निजलिंग अपपा ने बजनलाल को फटेहबाद से विधानजवाद चुनाव लड़ने का ओफर दिया। लेकिन भजनलाल तो आदमपूर से ही चुनाव लड़ना चाहते थे। पार्टी उनकी बात मानती इससे पहले ही आदमपूर के विधायक हरी सिंग डाबला ने कॉंग्रिस छोड़ दी। इससे भजनलाल का रास्ता साफ हो गया और 1968 में वो आदमपूर सीट से चुनाव लड़कर पहली बार विधायक बने। विधायक बने के दो साल बार 1970 में मुख्यमंत्री बंसीलाल ने भजनलाल को कृष्यमंत्री जैसे बड़े पत्तर बिठाया। उसके दो साल बाद यानि 1972 में दोबारा विधायक चुने जाने पर बजनलाल को फिर से कृष्यमंत्री बनाये गया। उस वक्त चोड़ तोड़ की राज़नीत का बोलबाला था। कहा जाता है कि बंसीलाल भजनलाल पर इतना वरोसा करते थे कि उन्होंने भजनलाल को विधान सभा में विधायकों की निक्रानी करने का जिमाही सौन दिया था। यानि उनके रहते कोई भी विधायक दूसरे खेमे में जाने की सोच तक नहीं सकता था। दावे की मताबिक भजनलाल उस वक्त विधायकों पर अपना खौफ बनाया रखने के लिए MLA होस्टल में दुनाली बंदूग अपने कंदों पर टांग कर गुमा करते था। जैसे तैसे वक्त गुजरा, 1975 आया तो इंद्रा गांधी ने जबरदस्ती देश पर एमर्जन्सी ठोटी। इससे देश वास्नों में बहुत खुस्सा था। 1977 में चुनाव हुए तो इंद्रा गांधी चुनाव हार गई। एमर्जन्सी के बाद केंद्र में जनता पार्टी की सरकार बनी और मुरारजी देशाई देश के प्रधानमंत्वी बने। आजादी के बाद ऐसा पहली बार था जब देश में गयर कॉंग्रेसी सरकार बनी थे। इस सरकार में भारती जनसंग, भारती लोग दल और कॉंग्रेस से अलग हुए कुछ और दल शामिल थे। अलगि कुछ दिनों बाद ही जनता पार्टी में अन्मन होने लगी। दूसरी तरफ हर्याणा की जनता पार्टी सरकार में भी उतल-पुतल मची हुए थे। मुक्यमंत्री देविलाल के अपने करीबी ही उनसे बगावत करने पर उतारू थे। जिस वज़े से 19 अप्रहल 1989 को देविलाल ने जनसंग से आए मंत्रियों को बरखास कर दिया। 6 जूट 1989 का दिन था जब मुक्यमंत्री देविलाल हिसार और सिर्सा के दौरे पर थे। उन्हें ख़बर लगी कि उनके चार मंत्री बगावत पर उतराएं। उन्हीं बगावती नेताओं में से एक डेरी मंत्री भजनलाल बिश्णोही भी थे। देविलाल ने फौरन अपने विधायकों को बचाने के लिए सिर्सा जिले के तेजा खेडा में अपने किले नुमा घर में बंद कर दिया। अब कहा जाता है कि उन 42 विधायकों की रखवाली के लिए 14 देविलाल खुद बंदूग लेकर घूमा करते थे। वही देविलाल की सरकार गिराने के लिए बचनलाल के पास दो विधायक कमपड रहे थे। अब कर्ने तो क्या करें? कैसे उस महल से दो विधायकों को बाहर निकाला जाये? इस तरह की तमाम तिक्डम लड़ाई जा रही थी कि खबर लगी देविलाल खेमे के दो विधायक तेजा खेडा से बाहर निकले एक के घर शादी थी और दूसरे के चाचा भीवार थे अब देविलाल भी सियासत के मज़े हो एक लाड़ी समझ गए कि कुछ ना कुछ तो गड़बट है लिहाज़ा वो बिन बुलाई एक विधायक के घर शादी में पहुँच गया और देखा कि बजनलाल भी वहां पहले से मौजूद है दरजल तेजा खेडा में जब विधायक बंद थे तब उनसे मिलने उनके परिजन लगातार आते थे उन्हीं के जरीए भजनलाल अपना संदेश उन विधायकों तक पहुँचाते थे बाद में वही हुआ जिसका डर था दिविलाल खेमे के दोनों विधायक भजनलाल की तरफ आ गए 26 जून 1989 को जब दिविलाल को अपना बहुमत साबित करना था उन्होंने संख्याबल जुटाने की पूरी कोशिश की लेकिन नाकाम रहे इससे निराश होकर दिविलाल ने सीम पर सिस्टीफा दे दिया और इस तरह भजनलाल उनका तखता पलटकर पहली बार हर्याना के मुख्यमंत्री बन गए साल बदला 1980 में लोग से भाचुनाव हुए और इंद्रा गांदी ने फिर से जोड़दार बाब सीखी कॉंग्रेस को 529 में से 343 सीटे मिली और 14 जरनसिंग की जनता पार्टी महज 41 सीटों पर सिमटकर रहे गए तब अर्याना में जनता पार्टी की सरकार थी और भजनलाल मुख्यमंत्री थे कि इंद्र में सब्ता बदलते ही वजनलाल समझ गए थे कि अब उनकी सरकार भी बस चंद दिनों की महमान है मुझी जामते थे कि इंद्रा गांदी गएर कॉंग्रेसी सरकारों को बरखास कर देंगी क्योंकि एमर्जनसी के बाद जनता पार्टी सरकार ने भी कई राज्यों में कॉंग्रेस की सरकार ने बरखास की थी अब इससे बचने के लिए वो फूलों का गुल्लसता लेकर इंद्रा गांदी से मिलने दिल्ली पहुंचे मुलाकात के दुरान इंद्रा ने अपने तल्ख तेवर दिखाते हुए साफ साफ कह दिया कि बजनलाल जी आप अपने घर वापसी कर लीजे और बहुमत लेकर आईए कि दौरान चौदरी भजनलाल एक बड़े सूटकेस के साथ संजय गांधी से मिले थे और वो सूटकेस मेनका गांधी की मां के घर पहुंचाने के लिए उनसे कहा गया थे इसके बाद भजनलाल के नजदीकियां गांधी परिवार से बढ़ती चली इसी वज़े से 1986 मे राज हर्याना की मुख्वंत्री रहे और जैसे ही केंद्र में गये अपनी पत्नी जस्मा देवी को 1987 में विदान से बच्चों नावड़वार गये जनता ने विश्णोवी परिवार पर भ्रहुसा रखा और जस्मा देवी को विधाय के रूप में चुल लिया गया तो इस तरह आ अपनी राजनीत से जादा अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर भी वादों में रहते हैं 2008 की बाद है चंद्र मोहन उसके हर्याना की हुड़ा सरकार में डेपीटी सीम थे इसी दोरां उनका अनुराधा बाली नायम की एक वकील से अफेयर हो गया अब तो उन्हों शादी करना तक चंद्र मोहन तो पहले से शादी चुदा था जबकि अनुराधा का उनके पती से बाद हो चुका था अनुराधा बाली का तो ऐसे में 7 दिसंबर 2008 चंद्र मोहन और अनुराधा मीडिया के सामने आये तब तक चंद्र मोहन अपना धर्म बदल कर चांद मुहम्मद बन जो हरकत थी जो बड़े बेटें जो किया उससे गुसा है भचनलाल ने उन्हें अपनी संपत्ति से बेदखल कर दिया और उनके हिस्से की संपत्ति उनकी पहली पत्नी और उनके बच्चों के नाम कर दी करीव एक साल तक दोनों का रिष्टा चला और 14 मार्च 2009 को तब खत्म कि यसी वांगे बरते हैं और बात करते हैं बजलाल के च्छोटे बेटे कुल्दीब विष्टनुई कि जिनने साल 1998 में बजलाल राजनीग मिलेकर आयए थी उसवक्त आदमपुर में बड़ी रैली के त्यारी चल रही थी बजनलाल के छोटे बेटे कुलदीब को राजदीत में उतारने का मन पूरा परिवार बना ही चुका था फिर भी जनता के सामने बजनलाल ने खुले मन्ज से कहा कि अगर किसी को आदंपूर सीट पर अपना दावा जताना है तो अभी बता दो मैं योगिता के हिसाब से उसे टिकेट दिला दूगा और की बात उनकर लोग खामोश नहीं फिर बजनलाल बोले अगर कोई तैयार नहीं है तो मैं कुलदीब को तैयार करता हूँ इसके बाद पूरे ग्राउंड से आवाज आई हाँ हाँ कुलदीब को बना दो कुलदीब को बना दो उस समय केंदर में NDA सरकार्ति और हैर्याना में भारती जन्ता पार्टी के सहयोग से बंसी लाल मुक्यमंत्री थे लेकिन तब तक हालात पूरी तरह बदल चुके थे और बंसी लाल से भजन लाल की राजनेतिक दुश्मन ही शुरू हो चुकी थे इस वज़े से बंसी लाल के बेटे सुरेंद सिंग ने आदमपुर उप्चुनाओं में कुलदीब के लिए खाई खुद भी शुरू कर दे बेटे कुलदीब के लिए मुश्किलें बढ़ती देग भजन लाल ने तुरंत उस वक्त बारती जन्ता पार्टी अद्धाक श्रहे लालकिष्ण आडवानी को फोन किया और सुरेंदर सिंग पर लगाम लगाने को का इसके बाद दुरेंद सिंग कुछ शान्त हुए और कुर्दीब बिश्णोई आदंपुर सीट से चुनाव जीत पाई अब इससे भजनलाल में कॉंग्रिस को लेकर गुस्सा बड़ गया हुड़ा से भी उनकी तक्रार हुई हलाकि उन्हें खुश करने के लिए कॉंग्रिस आलकामान ने भजनलाल के बड़े बेटे चंद्र मोहन बिश्णोई को डेपिटी सीएम बना दिया अब पार्टी हाई कमान को लगा कि इससे भजनलाल और पुपिंदर हुड़ा के बीच जो फासले हैं वो थोड़े कम हो जाएंगा लेकिन ऐसा हुआ नहीं मजनलाल अपने चोटे बेटे के साथ मिलकर हुड़ा का बिरोध करते रहे और स्पेशल एकॉनमिक जोन यानी सेजट जमीन मामले को लेकर हुड़ा की घेराबंदी करते रहे विक्यों की मताविक हुड़ा सरकार ने सेजट जमीने रिलाइंस ग्रुप को बेची थी इस मुद्य को लेकर मजनलाल हुड़ा के खिलाब जम कर प्रदर्शन करते रहे अंत में हुड़ा ने पिता पुत्र को कॉंग्रेस से बाहर निकाल दिया लेकिं चंद्रमोहन डेपटी सीम बने रहे कॉंग्रेस के इस हरकत से गुस्साय बिश्णोही परिवाल में अतनी लडाई जारी रहती कॉंग्रेस से निकाले जाने के बाद पुल्दी बिश्णोही ने फुड़ा का गढ़ माने जाने वाले रोह तक एसी ट्रैक्टर रैली की कूरी कॉरी कॉंग्रेस देखती रहे गए हुड़ा का राजनेतिक गढ़ होने के बाब जूगद उस रैली में लाखों की संख्या में भीड़ी कठ्था हुई थी जो कोई मामूली बात नहीं थी और उस रैली में एक नई पार्टी हरियाना जनहि कॉंग्रेस यानी हजका का गठन हुआ तो नई पार्टी बने के दो साल बाद 2009 में चौदी भजनलाल ने अपनी पार्टी हजका से हिसार सीट पर लोगसभा चुनाव लड़ा ये उनका आफ्री चुनाव था उन्हें के संपत्सिंग को 6000 बोटों से हराते हुए हुड़ा के जीत दर्जी जबकि 6 सीटे जीत कर हरियाना जनहित कॉंग्रेस किंग मेकर बनकर ऊगरी लेकिन बुपेंजिंग हुड़ा ने ऐसा खेल खेला कि बिशनुई परिवार की सियासत का लगभग हात्मा हो गया हुड़ा ने चुनाव के बाद रात और रात हजकां के पांच सियासत आगे बढ़ाई वगर कहानी यहीं खतम नहीं होती भजनलाल तो राजनीत के खिलाडी थे लेकिन कुल्दीप अभी पुरी तरह से परिपक्खों नहीं हो पाए ते इसलिए वह उड़ा से दोका काने के बार दी फिर से उन पर बनुसा कर बैठे लेकिन इस बार किसम को टिकेट दिलबाया वगर वो अपने पहला ही चुनाओ बुरी तरह हार गया वीजेपी के चौधरी बिजेन सिंग्ने उन्हें करीब चार दशमलों एक नौ लाग यानि चार लाग उननीस हिजार वोटों से हराया यह पहला मौका था जब आदमपुर के लोगों ने विश के असी करियर बचा सकती है और उन्हें चुनाव जिता सकती है इसी को देखते हुए अगेस 2022 में कुल्दी बिश्णोई अपनी पत्नी और बेटे भव्य को साथ लेकर बीजेपी में शामिल हो गया और उस वक्त हुए आदमपुर चुनाओं में फिर से अपनी राजनितिक विरासब को बचा पानी में काम्याब हुए इस बात फिर हरियान में होने जा रहे है विदान सभा चुनाओं में बीजेपी ने भव बिश्णोई पर दाम लगाया और उन्हें आदमपुर सीट से टिकेट दिया है और इस तरह चौदरी भजनलाल की तीसरी पीढ़ी का हरिय जाना की राजनीत और आदमपुर सीट पर दबदबा कायम है